तो हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सबको आ, मैं बताना चाहूँगा कि मैंने के K F C Big Bash League की R E N versus S T R की का वीडियो ऑलरेडी डाल चुका हूँ मैं, और जे के वर्सेस जो मैच है दोस्तों डी जी, इसका भी वीडियो मैं ऑलरेडी डाल चुका हूँ। ये दोनों वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, अभी भी इसको काफ़ी टाइम है। तो दोस्तों आज आप इस वीडियो में मैं जो बात करने वाला हूँ उस वीडियो की बात कर लेते हैं। तो वो भी मैच है दोस्तों Lanka Premier League की KW versus D G G के बीच होने वाली ये मैच है। तो उसके इसको मैं हाईलाइट करके दिखा देता हूँ कि वो ये मैच है दोस्तों, ये इस पर हमें क्लिक कर लेनी है। और अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएट अ टीम पर क्लिक करना है। लेकिन मैं ऑलरेडी टेन टीम्स यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाऊंगा किस किस को आपको लेना है, किस किस को नहीं लेना है, और आखिर में किसको कैप्टन और वाइस कैप्टन आप बना सकते हैं वो भी मैं दिखा दूंगा। तो चलिए दोस्तों, मा-, my team पर जाने से पहले एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले, ताकि इसी तरह के अच्छे अच्छे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो my team पर चलते हैं। पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहली टीम में मैंने एक ही कीपर को लिया, बेन डंग को लिया। इसके अलावा मेरे पास ज़्यादा कुछ ऑप्शन है भी नहीं दोस्तों, एक ही ऑप्शन है डी थॉमस को, तो वह उनको अभी हम ज़रूर एक टीम में शामिल करेंगे, लेकिन फिलहाल हम अभी एक ही कीपर के साथ जाएंगे। बैटिंग की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे आर पावेल को लिया है, बी राजपक्षा को लिया। दोनों ने अबू धाबी टी टेन में अच्छा खासा परफॉर्मेंस किया था और ए परेरा ने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया था, तो इनको भी मैंने अभी इस टीम में शामिल कर लिया। तो तीनों की तीनों बेस्ट बैट्समैन को हमने यहाँ पे चूज़ कर लिया। इसके बाद अगर बात करते हैं ऑलराउंडर की, तो ऑलराउंडर में भी मेरे पास मोहम्मद हाफिज़ और एस मतलब समित पटेल है दोस्तों। दोनों की दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है और बेस्ट परफॉर्मेंस कर रहे हैं और काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे पी थरंगा को भी लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया खेल रहे हैं और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर रहे हैं, तो ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर गेंदबाजी की बात करते हैं तो यहाँ पे चार गेंदबाजों के साथ में जाने वालों, यानी चारों के चारों बेस्ट गेंदबाज जो है इस टीम में मैंने ले लिए और किसी को भी विकेट मिले आपको ज़रूर पॉइंट मिलने वाले। तो एल कुमारा को लिया है, ए हुसैन को लिया है और एन तुसारा को लिया है और आखिर में एस कोलम्बेक को लिया है। तो इस तरह से चारों के चारों बेस्ट ऑल बेस्ट गेंदबाज है दोस्तों। इन सबको अच्छी खासी विकेटें मिली है, तो आप ज़रूर इनको अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। काफ़ी बढ़िया टीम बनेगी दोस्तों। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेंगे, देख लेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने जैसे कि काफ़ी बढ़िया चूज़ कर लिया है। बी राजपक्षा को कैप्टन बनाया दोस्तों, माफ़ कीजिएगा आर पावेल को कैप्टन बनाया और बी राजपक्षा को मैंने वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट है दोस्तों, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और आर पावेल तो काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको कैप्टन बनाया और बी राजपक्षा को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों।
तो चलिए दोस्तों एक बार टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मेरे पास कीपिंग में एक ही ऑप्शन है, बेन डंक को लिया है मैंने। उसके बाद बैटिंग की अगर बात करें तो ए परेरा, बी राजपक्षा और आर पावेल को मैंने इस टीम में शामिल किया है। उसके बाद ऑलराउंडर्स की अगर बात करें तो मोहम्मद हफीज़ को लिया है, समित पटेल को लिया है, दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, आप सबको पता ही है। का, काफ़ी अच्छी बैटिंग भी कर सकते हैं और बॉलिंग भी कर सकते हैं। और पी थरंगा ने भी काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस किया है पिछले एक या दो मैचेस हुए उसमें, और तो ज़रूर आप इनको भी अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं, इन पर भरोसा कर सकते हैं। गेंदबाजी की अगर बात करते हैं तो चारों बेस्ट गेंदबाज मैंने इस टीम में ले लिए। ए हुसैन को लिया, एल कुमारा को लिया है, एन तुषारा को लिया और एस कोलम बेग को लिया है। काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दोस्तों, काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। ज़रूर मैं कहूँगा इस टीम को ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये टीम आपको ज़रूर कुछ ना कुछ दिला देगी। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। तो इस टीम के कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करते हैं तो जैसे कि आप में से काफ़ी लोगों ने देखा होगा कि अबू धाबी टी टेन की कई मैचेस देखे होंगे, तो आपको पता होगा कि आर पावेल और बी राजपक्षा ने वहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया था और काफ़ी कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस किया था बी राजपक्षा ने, और आर पावेल काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से खेलते हैं, तो इसीलिए दोनों का मेल काफ़ी बढ़िया रहेगा दोस्तों। इन दोनों को मैंने कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, तो ज़रूर आप इन पर एज ए कैप्टन और वाइस कैप्टन भरोसा कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दूसरी टीम में मैंने यहाँ पे फिर से बेन डंक को ही लिया है, उसके अलावा किसी कीपर को नहीं लिया, लेकिन यहाँ पे मैंने बैटिंग में चेंजेस कर लिया है। यहाँ पे चार बैट्समैन के साथ मैं जाऊँगा, आर पावेल और बी राजपक्षा तो है ही हमारे टीम में, लेकिन कुशल मेंडिस को इस टीम में शामिल किया, पिछले टीम में हमारे पास ये नहीं थे। और चौथे है के लेविस को भी इस टीम में शामिल कर लिया, ये भी पिछले टीम में नहीं थे, हालांकि परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन है, लेकिन ये प्लेयर ऐसा है दोस्तों कभी भी परफॉर्मेंस खतरनाक कर सकते हैं और काफ़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो इसीलिए मैंने इनको शामिल किया। इसके बाद अगर ऑलराउंडर्स पर चलते तो फिर से मेरे पास मोहम्मद हफीज़ और समित पटेल और तीसरे जो है पी तुषारा को वापस लिया है, ये भी काफ़ी बढ़िया है तीनों की तीनों, इसी तरह से मैंने वापस इनको ही लिया है दोस्तों। उसके बाद गेंदबाजी में ऑफकोर्स मैं हम चलने वाले तो यहाँ पे एल कुमारा को ले लिया है, लेकिन यहाँ पे चेंज कर लिया है, इसरू उडाना को लिया है और फिर से ए हुसैन को लिया है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं दोस्तों। इस टीम को कंटिन्यू कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो आप यहाँ पे मैं आपको ज़रूर दिखा दूंगा कि मैं यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूज था, समित पटेल और मोहम्मद हफीज़ को मैंने यहाँ पे देख सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया, लेकिन मैं थोड़ा कंफ्यूज था इनमें से किसको कैप्टन बनाया जाए और किसको वाइस कैप्टन बनाया जाए। तो क्योंकि दोनों के दोनों टक्कर के हैं, दोनों दोनों के दोनों बेस्ट है दोस्तों, और ज़रूर आप इनमें से एक को कैप्टन और एक को वाइस कैप्टन बना सकते हैं। फिलहाल मैंने इनके दोनों पिछले मैचेस के परफॉर्मेंस के आधार पर मोहम्मद हफीज़ का ज़्यादा बढ़िया कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस रहा है तो इनको कैप्टन बनाया, और समित पटेल ने भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है दोनों मैचेस में, लेकिन पिछले मैच में इन्होंने थोड़ा कम परफॉर्मेंस किया था, इसीलिए मैंने इनको वाइस कैप्टन बनाया। लेकिन समित पटेल भी काफ़ी अच्छे प्लेयर है, काफ़ी ज़बरदस्त प्लेयर है, तो आप इनको भी कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। टीम प्रीव्यू एक बार करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास कीपिंग में बेन डंक है। उसके बाद मेरे पास इस बार चार बैट्समैन है दोस्तों, बी राजपक्षा, के मेंडिस, के लेविस और आर पावेल। इस तरह से चारों के चारों बेस्ट बैट्समैन को मैंने चूज़ कर लिया है। ऑलराउंडर की बात करें तो पिछले टीम के ही तीन ऑलराउंडर मैंने यहाँ पे लिए, मोहम्मद हफीज़, समित पटेल और पी थरंगा, क्योंकि यहाँ पे चेंजेस करना थोड़ा मुश्किल है दोस्तों, ऑप्शन हमारे पास कम है और ये तीनों ने इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है अब तक, तो इनको छोड़ना, इनमें से एक को भी छोड़ना थोड़ा मुश्किल लग रहा था। इसरू उदाना और ए हुसैन और एल कुमारा को मैंने इस टीम में शामिल किया एज अ कैप, माफ़ कीजिएगा गेंदबाज। तो इस तरह से ये भी दोनों काफ़ी बढ़िया, तीनों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है दोस्तों। आप इन पर को भी विकेटें मिल रही है और अच्छी खासी बॉलिंग ये कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर फिर से बात करते हैं तो मैंने मोहम्मद हाफिज़ को कैप्टन बनाया और समित पटेल को वाइस कैप्टन बनाया। दोनों की दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है दोस्तों, दोनों की दोनों अच्छी खासी बैटिंग और अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं और परफॉर्मेंस भी उसी तरह से हुआ है इन दोनों का, तो इसी वजह से मैंने यहाँ पे इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया दोस्तों। हालांकि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे मोहम्मद हाफिज़ को कैप्टन बनाया है, लेकिन आप एक टीम में मोहम्मद हाफिज़ को कैप्टन बना सकते हैं। अगर आप ग्रैंड लीग में मल्टीपल टीम लगाते हैं तो ज़रूर आप दूसरी टीम में ज़रूर समित पटेल को कैप्टन लगाइएगा दोस्तों, क्योंकि ये भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है और अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग कर सकते हैं, तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है, इसीलिए मैंने कुछ इस तरह से किया है। तो इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं तीसरी और आखिरी टीम में मैंने डंक को तो रखा ही है, लेकिन थॉमस को भी इस टीम में शामिल कर लिया है, क्योंकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो हमें नुकसान ना हो, इसलिए मैंने इस टीम में उनको शामिल कर लिया। बैटिंग की अगर बात करते हैं तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं आर पावेल तो है, राजपक्षा को भी लिया है, लेकिन यहाँ पे डी गुणतालिका को मैंने शामिल कर लिया है। ये भी अच्छे खासे बैट्समैन है दोस्तों और अच्छे खासा परफॉर्मेंस ज़रूर कर सकते हैं, तो इनको भी आप ज़रूर एक हाथ टीम में शामिल कर सकते हैं, ताकि अगर ये अच्छा परफॉर्मेंस करते हैं तो आपको ज़्यादा फायदा हो, क्योंकि काफ़ी कम लोगों ने इन पर भरोसा किया है, दाव लगाया है। ऑलराउंडर की बात करें तो तीन ऑलराउंडर है, लेकिन मैंने यहाँ पे काफ़ी मुश्किल के मुश्किल से यहाँ पे एक डिसीजन लिया है, मोहम्मद हफीज़ को रखा है, लेकिन इस टीम में मैंने समित पटेल को शामिल नहीं किया है, क्योंकि मेरे पास आ, आ, उसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था, तो यहाँ पे आई जय जयारत्ने को शामिल किया है। ये भी अच्छा ही ऑलराउंडर है दोस्तों, तो आप इस तरह से कर सकते हैं। अगर आप नहीं करना चाहते तो समित पटेल को भी वापस ले सकते हैं, लेकिन पी थरंगा को भी मैंने वापस लिया है। तो इस तरह से यहाँ पे तीन ऑलराउंडर अच्छे हैं दोस्तों, और आप ज़रूर आप इन पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। अगर आप चाहे तो यहाँ पे बेन डंक को छोड़ सकते हैं कीपिंग में, और फिर से यहाँ पे समित पटेल को भी ले सकते हैं, चार ऑलराउंडर के साथ भी जा सकते हैं।
ये भी एक अच्छा खासा ऑप्शन है क्योंकि बेन डंक को हमने पिछले दोनों टीमों में लिया है, तो आप इस तरह से भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अभी फ़िलहाल मैं इसी तरह से रखता हूँ दोस्तों। और गेंदबाजी पर की बात करते हैं, गेंदबाजी की अगर बात करते हैं तो एल कुमारा को लिया है, उसके बाद मैंने दूसरे जो गेंदबाज है एन तुषारा को लिया है, उसके बाद मैंने एस कोलम्बेज को इस टीम में शामिल किया है। तो इस तरह से ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, तो इस टीम को भी आप इसी तरह से बना सकते हैं दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे मैंने बेन डंक को कैंसिल कर लिया, आपको लाइव दिखाया है, और समित पटेल को भी इस टीम में ले लिया और चार ऑलराउंडर मैंने इस टीम में लिए हैं। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन कैसे बना सकते हैं। तो मैंने भले ही यहाँ पे बेन डंक को वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन मैंने यहाँ पे चेंज कर लिया है, जिसकी वजह से मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा कि आप थरंगा को कैप्टन बना सकते हैं, ज़रूर, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको यहाँ पे वाइस कैप्टन बनाने में ज़रूर मैं मदद करता हूँ। तो मैं आपको यहाँ पे अलग अलग ऑप्शन दिखाऊंगा दोस्तों। पी थरंगा को अगर आप कैप्टन बना रहे हैं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं एल कुमारा को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, या फिर आप एन तुषारा को भी वाइस कैप्टन बना सकते हैं, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर चुके हैं, तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं। या फिर आप सीधे मैं कहूँगा कि समित पटेल को कैप्टन बना दीजिए और जैसे कि आप देख पा रहे हैं समित पटेल को कैप्टन बना दीजिए और पी तरंगा को वाइस कैप्टन बना दीजिए, बना सकते हैं। तो इस तरह से भी ज़रूर कर सकते हैं। और कुछ मैंने ऑप्शन आपको और भी दिखा दिए कैप्टन और वाइस कैप्टन के। तो फिर से टीम प्रीव्यू करा देता हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास मैंने कीपिंग में चेंज कर लिया, बेन डंक की जगह पर डी थॉमस को लिया। यहाँ पे तीन जो बल्लेबाज है, राजपक्षा को लिया, आर पावेल को लिया और गुंतालिका को लिया। ऑलराउंडर में मेरे पास चार ऑलराउंडर है दोस्तों, मोहम्मद हफीज, समित पटेल, आई जयवंते और पी थरंगा को मैंने लिया है। उसके बाद गेंदबाजी की अगर बात करते तो एल कुमारा को लिया है, एन तुषारा को लिया है और एस कोलम्बेज को लिया है। तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है दोस्तों। अगर आप चाहे तो एक ऑलराउंडर को कम करके बेन डंक को भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन चार ऑलराउंडर मेरे ख्याल से ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छा खासा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, इसीलिए आप इस तरह से कर सकते हैं। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने समित पटेल को कैप्टन बनाया और पी थरंगा, माफ़ कीजिएगा, पी थरंगा को वाइस कैप्टन बनाया। तो ये भी काफ़ी अच्छी जोड़ी है दोस्तों, ज़रूर आप इस तरह से भी बना सकते हैं। तो आज की तीनों टीमें मैं ज़रूर सजेस्ट करूंगा दोस्तों कि ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं। पहली और तीसरी टीम तो सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा दोस्तों, लेकिन सेकंड जो टीम है दोस्तों आप उसे स्मॉल लीग के लिए और ग्रैंड लीग के लिए दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये भी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं दोस्तों। इस टीम को भी क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा, अगर आप इन तीनों टीमों में कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं अपने हिसाब से तो कर सकते हैं, और कैप्टन और वाइस कैप्टन भी अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि इसकी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली, तो क्योंकि ये टीमें काफ़ी बढ़िया बन चुकी है, काफ़ी बेहतर बन चुकी है। तो I hope मेरी तीनों टीमें और मेरा ये वीडियो आपको ज़रूर काफ़ी पसंद आया होगा, और पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। साथ ही साथ चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।